हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज का ये वीडियो क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंटों के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्लास ट्वेल्थ जो केमिस्ट्री का पेपर होता है वो किस प्रकार आपके board exam में आता है। और ये 2022 का एक board exam का पेपर है जिसको मैंने 2022 में मेरा board exam था, ठीक है, class 12th का, तो मैंने यही एग्ज़ाम दिया था, ठीक है। तो इसी का देख रहे हैं तीन सौ सैंतालीस जी के, ये आपका क्वेश्चन पेपर का कोड होता है। तो इसको हम आज सॉल्व करेंगे। इससे आपको देखना है कि यदि आपको ये प्रश्न दे दिया जाता है तो आप इसको अभी कर पाएंगे। यदि आप कितना इसको प्रश्न को कर पाते हैं ये भी इम्पॉर्टेंट है। यदि आप इस प्रश्न का 70% कंप्लीट कर लेते हैं, अच्छे से कर पाते हैं, तो आपका समझिए कि आपका 70% तैयार है। 30% और भी आपको मेहनत करना होगा बचे समयों में। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और समझ लेते हैं। तो देख रहे हैं यहाँ पे कुछ आ, क्या है, निर्देशक दिए जाते हैं, ठीक है, कि आपको कितने प्रश्न करने हैं कितने नहीं, ठीक है। तो ये सब आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। आगे हम चलिए हम देख लेते हैं। पहला हमारे यहाँ पे प्रश्न दिखाई दे रहा है, कह रहा है कि मतलब यहाँ पे क्या विकल्पीय बहुविकल्पीय प्रश्न है, चार बहुविकल्पीय प्रश्न है, एक एक को समझते हैं। देखिए ये सबसे पहला आपका बहुविकल्पीय प्रश्न है क, कि एक क्रिस्टल तंत्र A equal to B equal to C और alpha equal to beta, beta, beta equal to gamma is not equal to 90 degree है, तो वह तंत्र है। तंत्र मतलब सिस्टम है, ठीक है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। सबसे पहला बात मैं बता दूं आपको कि देखिए ये जो आपका ये जो क्वेश्चन है ये है क्रिस्टलीय ठोस का, जो कि इस बार आपके board exam से हटा दिया गया है, ठीक है। तो इसको हम नहीं देखेंगे, ठीक है, इसको तो आपको छोड़ देना है, बट इसका दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। आते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन को, दूसरे क्वेश्चन हम समझ लेते हैं। देखिए हमारा जो ख क्वेश्चन है इसको हम समझ लेते हैं। दूसरा है कि निम्न में से किस 0.1 एम, एम मतलब मोलर, ठीक है, जलीय विलयन का हिमांक न्यूनतम होगा। मतलब किसका जो हिमांक होगा ना, हिमांक वो न्यूनतम होगा। तो ये बात आपको याद रखना है कि किसका होगा, जो पोटेशियम सल्फेट होता है ना, इसका जो हिमांक होता है वो क्या होता है, वो न्यूनतम होता है, ठीक है। ये बात समझ गए। आते हैं तीसरे प्रश्न पे। ग हमारा प्रश्न है कि वेग स्थिरांक ताप बढ़ाने पर बढ़ता है, घटता है, अपरिवर्तित रहेगा या इनमें से कोई नहीं। तो याद रखेंगे कि यदि हम वेग स्थिरांक का यदि हम ताप बढ़ाते हैं तो इसका जो क्या है वेग है वो बढ़ेगा, ठीक है।
मतलब ताप, वेग स्थिरांक का यदि हम ताप बढ़ाते हैं तो इसका वेग भी बढ़ेगा, ये बात आपको याद रखना है, ठीक है। अगला आते हैं हम घड़ी का हमारा जो प्रश्न है कि निम्न में से कौन मोनोसेकेराइड है। बताइए, यहाँ पे लैक्टोज दिया है, स्टार्च दिया है, माल्टोज दिया है, फ्रक्टोज दिया है। तो ये बात आपको याद रखना है, ठीक है। ये सब कुछ याद ही करने वाला है कि जो मोनोसेकेराइड होता है वो कौन होता है, फ्रक्टोज होता है, ठीक है। तो ये आपका जो चौथा ऑप्शन है सही हो जाएगा। आते हैं अगले अपने क्वेश्चन पे। तो ये हमारा अंगा क्वेश्चन है कि जब एसिटिक अम्ल को P2O5 के साथ गर्म किया जाता है तो निम्न में से कौन सा यौगिक प्राप्त होता है। यहाँ पे ये सभी यौगिक दिए हुए हैं। तो देखिए आपको यही सब कुछ, ये थोड़ा सा रिएक्शन आप इसमें दे दिया, पर इसको हम समझ लेते हैं, ठीक है, समझना इंपॉर्टेंट है। बट क्या बनेगा, ये वाला आपका बनेगा पहला ऑप्शन। बट कैसे, तो समझते हैं। सबसे पहले यहाँ पे कहा गया कि एसिटिक अम्ल को P2O4 के साथ हम गर्म करते हैं, ठीक है। तो एसिटिक अम्ल का सूत्र क्या होता है, C H three C O O H, ये एसिटिक अम्ल का सूत्र होता है। इसको हम किसके साथ, P2O5 के साथ हम क्या करेंगे, गर्म करेंगे। जब हम इसको गर्म करते हैं ना, तो यहाँ पे क्या होता है, CH3CO का होल ट्वाइस O प्राप्त होता है और उसके साथ साथ हमसे हमें क्या मिलता है, H2O भी प्राप्त होता है। तो हमें क्या प्राप्त हो रहा है, ये यौगिक प्राप्त हो रहा है, इसलिए पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। बट ये है कि देखिए आप कहेंगे कि सर यहाँ पे तो कार्बन एक है, इधर देख रहे हैं कि कार्बन यहाँ पे दो इधर और दो चार इधर हो गया। तो देखिए इसका मतलब क्या है, ये समीकरण संतुलित नहीं है। तो दो से यदि हम गुणा इधर करा देते हैं तो देखिए इधर दो कार्बन और देखिए यहाँ पर भी दो कार्बन है, ठीक है, मतलब टोटल चार कार्बन। तो इधर भी देखेंगे दो कार्बन और दो चार कार्बन इधर भी हैं, ठीक है, तीन दूना छः, हाइड्रोजन छः और छः दो आठ हो गया, ठीक है। तो इधर भी आप देखेंगे तो तीन दूना छः हाइड्रोजन और दो इधर आठ हाइड्रोजन, ठीक है। ऑक्सीजन का देखें तो आ, आ, चार ऑक्सीजन हो गए, तो इधर भी देखेंगे दो एक तीन एक चार, इधर चार ऑक्सीजन। तो ये समीकरण संतुलित भी है। मैं आशा करता हूं कि आपको समझ में आ रहा होगा, पहला जो ऑप्शन है ये सही हो जाएगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न पे। अगला हमारा प्रश्न है कि एमाइड का एमीन में परिवर्तन निम्नलिखित में से किस अभिक्रिया द्वारा किया जा सकता है। ठीक है, यहाँ पे कार्बिल एमीन अभिक्रिया है, हाफमैन ब्रोमाइड अभिक्रिया है, बूटस अभिक्रिया द्वारा या कैनिज़ारो अभिक्रिया द्वारा। तो ये बताना है आपको कि जो एमाइड होता है तो एमाइड को एमीन में किस अभिक्रिया द्वारा हम बदल सकते हैं, एमाइड को एमीन में किस अभिक्रिया द्वारा बदल सकते हैं। तो देखिए ये सभी हमने, ये चारों तो हमने आपको कराया है, तो आपको याद होना चाहिए एमीन किस में हमने बताया था, हाफमैन ब्रोमाइड अभिक्रिया में। तो ये आपका दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, समझ रहे हैं। तो हाफमैन ब्रोमाइड अभिक्रिया ऑप्शन सही हो जाएगा।
एक और बात है कि यदि आप इन चारों रिएक्शन को तैयार नहीं किए हैं तो मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप इन चारों रिएक्शन को तैयार कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कोई भी पढ़ना हो, मान लेते हैं कि बूटस अभिक्रिया पढ़ना है, यूट्यूब पर लिखिएगा बूटस अभिक्रिया brother sir, आपको वीडियो मिल जाएगा। या कैनिजारो अभिक्रिया पढ़ना है तो कैनिजारो अभिक्रिया brother sir, इतना लिखकर आप सर्च करेंगे वीडियो आपको मिल जाएगा। मैं आशा करता हूं कि जो आपको अभी हमने बताया ये आपको पांच जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है ये आप समझ गए होंगे। आते हैं अगले प्रश्न पे। अब आते हैं हम अपने दूसरे का क प्रश्न। देखिए दूसरा में हमें कितने चार प्रश्न दिए गए हैं, दो दो नंबर का ये प्रश्न है, ध्यान से आप समझेंगे। पहला कह रहा है कि क्रिस्टलीय ठोस का अंतर आणविक बल के आधार पर वर्गीकरण कीजिए, हर वर्ग का एक उदाहरण दीजिए। तो देखिए ये आपका 2022 में क्रिस्टलीय ठोस जो चैप्टर था वो था, पर इस बार 2024 के board exam से काट दिया गया है, तो ये आपका क्वेश्चन पूछेगा ही नहीं, ठीक है। तो इसके लिए हम तैयार नहीं करेंगे, बट हाँ आपके जानकारी के लिए मैं बता दूं कि देखिए क्रिस्टलीय ठोस अंतर आणविक के आधार पर अगर हम वर्गीकरण करते हैं तो इसके चार प्रकार होते हैं। कौन कौन सा? आणविक ठोस, आयनिक ठोस, धात्विक ठोस और सहसंयोजक ठोस। तो ये सभी इसके हो जाएंगे, ठीक है। ये चार आप इसका वर्गीकरण चार आ, चार भागों में मतलब इसको वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। अदरवाइज board exam में तो नहीं आएगा इस बार, तो इस बार ध्यान ही इस पर नहीं देना है, ठीक है। आते हैं दूसरा, दूसरा है ख हमारा क्वेश्चन कि राउल्ट्स का नियम को परिभाषित कीजिए तथा इसकी सीमाएं लिखिए, ठीक है। तो ये हमने आपको टॉपिक कराया हुआ है, आपने इसको पढ़ा होगा, नहीं पढ़े हैं तो फिलहाल बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो न्यू हमें देख रहे हैं, वो पढ़ना चाहते हैं, तो इसी वीडियो में मैं उनके लिए कुछ हेल्प कर दूं, इसलिए देखिए हमने यहाँ पे शॉर्ट में राउल्ट्स का नियम यहाँ पे डिटेल में हमने लिख दिया है। इतना यदि आप लिख देते हैं आपके दो नंबर मिल जाएंगे। समझ लेते हैं थोड़ा सा, हम एक्सप्लेन कर देते हैं राउल्ट्स का नियम क्या है। तो देखिए राउल्ट्स का नियम समझने के लिए आपको यहाँ पे एक फिगर समझना होगा। देखिए ये फिगर है, ये एक पात्र है मतलब बर्तन, इसमें ए और बी दो घटक है। ए जो है वो भी द्रव है जैसे पानी होता है, बी है वो भी द्रव है। तो ये दोनों ए और बी आपस में मिले हुए हैं, तो इसका मतलब द्रव द्रव विलयन है ये, इनको हम क्या कह सकते हैं, द्रव द्रव विलयन। तो मान लेते हैं कि जो ए घटक है, तो ए घटक है तो ए का आंशिक वाष्पदाब पी ए है, ए का आंशिक वाष्पदाब पी ए है, और बी का जो आंशिक वाष्पदाब है वो क्या है, पी बी है। जिस प्रकार ए का आंशिक वाष्पदाब पी ए होगा उसी प्रकार बी का आंशिक वाष्पदाब पी बी होगा। और यदि ए का आंशिक वा ए का मोल प्रभाज एक्स ए होगा तो उसी प्रकार ना बी का मोल प्रभाज एक्स बी हो जाएगा। समझ रहे हैं? तो यहाँ पे राउल्ट्स ने केवल हमें यही बताया, राउल्ट्स के अनुसार हमें क्या बताया कि जो किसी भी मतलब किसी भी, ये मतलब कोई भी एक निश्चित ताप पर किसी भी विलयन, ठीक है, वो एक निश्चित ताप पर, ठीक है, एक निश्चित ताप पर द्रव द्रव विलयन में उपस्थित किसी भी घटक का, चाहे ये घटक हो चाहे ये, किसी भी घटक का जो आंशिक वाष्प दाब होता है वो उसी के मोल प्रभाज के समानुपाती होता है। किसी घटक का आंशिक वाष्प दाब उसके मोल प्रभाज के ही समानुपाती होता है। यदि पी ए का मतलब ए का आंशिक वाष्प दाब होगा वो ए के ही मोल प्रभाज के समानुपाती होगा, और बी का जो आंशिक वाष्प दाब होगा वो बी के ही मोल प्रभाज के समानुपाती होगा। समझ रहे हैं? वही बात हमने यहाँ पे लिखा है कि किसी निश्चित ताप पर द्रव द्रव विलयन में उपस्थित किसी घटक का आंशिक वाष्प दाब उस घटक के मोल प्रभाज के समानुपाती होता है। उसके बाद ये फिगर बनाएंगे, ये आप लिख लेंगे कि ए का आंशिक वाष्प दाब पी ए है, बी का आंशिक वाष्प दाब पी बी है, और ए का मोल प्रभाज यदि एक्स ए है तो बी का मोल प्रभाज एक्स बी हो जाएगा। तब राउल्ट्स के नियम के अनुसार पी ए जो होगा वो समानुपाती होगा एक्स ए के, और पी बी होगा वो समानुपाती होगा एक्स बी के। अगर आप चाहें तो इसको और आगे हल करके आप फॉर्मूला लिख सकते हैं, या आप इतना भी लिखते हैं आपको फुल नंबर मिलेंगे, निश्चिंत रहना है। उसके साथ साथ आपको यहाँ पे कहा गया कि राउल्ट्स का नियम लिखिए तथा इसकी सीमाएं लिखिए। तो सीमाएं, इनकी क्या-क्या सीमाएं हैं, कहाँ तक ये लागू होगा, इसको हम समझ लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने दो सीमाएं इसका लिख दिया है। सबसे पहला कि जो राउल्ट्स का नियम है यह केवल तनु विलयन पर ही लागू होता है, मतलब जो पतला विलयन है, ठीक है, ज़्यादा गहरा ना हो, ठीक है, पतला विलयन हो, ठीक है, तो उस पर यह लागू हो जाएगा। दूसरा है यह केवल अवाष्पशील पदार्थों के विलयन पर ही लागू होता है, मतलब ये केवल अवाष्पशील पदार्थ जिसको हम गर्म करेंगे और वाष्प में नहीं बदलेगा उन्हीं पर लागू ये होगा। बात समझ में आ गई होगा आपको। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं इसको। देखिए हमारा राउल्ट्स का नियम समझ गए। अब हम देख लेते हैं कि कोलराउश का नियम कह रहा है ना ग कि कोलराउश के नियम को समझाइए और इस नियम के दो अनुप्रयोग लिखिए। तो सबसे पहला बात यही आता है कि कोलराउश का नियम क्या होता है, ये भी हमने आपको अच्छे से डिटेल में हमने आपको बताया है, बट फिर भी बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो न्यू हैं तो वो इससे कुछ उनको हेल्प मिल जाएगा और वो अपना नोट्स में बनाकर लिख लेंगे। देखिए हमने लिखा है कोलराउश का नियम, समझ लेते हैं। कोलराउश का नियम में हमने सिंपल में एक विद्युत अपघट्य का जलीय विलयन लिया हुआ है। यह क्या है, विद्युत अपघट्य का जलीय विलयन है। जैसे N A C L और प्लस एच टू ओ, ये इन दोनों मिलेंगे तो विद्युत अपघट्य हो जाएंगे। तो ये एक विद्युत अपघट्य का क्या है, जलीय विलयन है। तो यहाँ पे केवल हमें यही बताया गया कि किसी विद्युत अपघट्य का जलीय विलयन, ठीक है, जो जलीय विलयन में कोई भी विद्युत अपघट्य है तो किसी विद्युत अपघट्य के जलीय विलयन में अनंत, इन्फिनाइट को अनंत कहते हैं ना, तो अनंत, और ये जो आपको दिखाई दे रहा है लेमडा, ये है क्या है, तुल्यांकी, और ई क्यू क्या है, चालकता, ठीक है। ये इन्फिनाइट है मतलब अनंत, लेमडा क्या है, तन्नुता है, और ये क्या है, चालकता है। तो वही बात हम कह रहे हैं कि किसी विद्युत अपघट्य के जलीय विलयन में अनंत तनुता पर तुल्यांकी चालकता धनायनों की, धनायनों की तुल्यांकी चालकता और ऋणायनों की तुल्यांकी चालकताओं के योग के बराबर होता है, ठीक है। अदरवाइज ये सब टॉपिक हमने कराया हुआ है, बस आपके हेल्प के लिए ये आपको बताया जा रहा है, ज़्यादा आपको इस पर डिटेल में हम नहीं जा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ये सब टॉपिक हमने कराया हुआ है। आप पढ़ना चाहते हैं यूट्यूब पे लिखिएगा कोलराउश का नियम brother sir, इतना लिखकर सर्च करेंगे वीडियो आपको मिल जाएगा यूट्यूब पर, ठीक है। आते हैं इसका, देखिए इस पर अनुप्रयोग भी आपसे पूछा गया है, कह रहा है ना कोलराउश का नियम लिखिए तथा इसके दो अनुप्रयोग लिखिए। तो अनुप्रयोग हम देख लेते हैं, तो इसका अनुप्रयोग कहे या उपयोग, तो इसका अनुप्रयोग क्या है, दुर्बल वैद्युत अपघट्य की अनंत तनुता पर तुल्यांकी चालकता ज्ञात करने में। जो दुर्बल विद्युत अपघट्य है उसकी अनंत तनुता पर तुल्यांकी चालकता ज्ञात करने में किया जाता है। दूसरा आता है कि दुर्बल विद्युत अपघट्य के वियोजन की मात्रा ज्ञात करने में, जो दुर्बल विद्युत अपघट्य होता है उसकी वियोजन की मात्रा को ज्ञात करने में किया जाता है। बात समझ में आ गई होगी, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे और हम देख लेते हैं। अगला हमारा घड़ी का प्रश्न आता है कि वास्तविक विलयन और कोलाइडी विलयन में, विलयन में उदाहरण सहित विभेद कीजिए। मतलब वास्तविक विलयन और कोलाइडीय विलयन में विभेद करना है, मतलब इनका अंतर लिखना है। तो ये भी हम इसके लिए ये भी सब हमने पढ़ाया हुआ है, यूट्यूब पर आप लिखिएगा वास्तविक विलयन और कोलाइडीय विलयन में अंतर, वीडियो आपको मिल जाएगा। फिर भी हम आपके हेल्प के लिए यहाँ पे हमने लेकर आ गए हैं, तो एक एक और के हम समझ लेते हैं। देखिए पूरा आपको तो ये नहीं आ पाएगा मुझे लग रहा है, थोड़ा सा आपको हेल्प मिल सकता है तो हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे हमने लिखा है वास्तविक विलयन, तो हम समझ लेते हैं। देखिए हमने लिखा है कि वास्तविक विलयन होता है यह एक समांगीय मिश्रण होता है, तो हमने वही लिखा है कि वास्तविक विलयन एक समांगीय मिश्रण होता है, जबकि जो कोलाइडीय विलयन होता है यह एक विषमांगीय मिश्रण होता है। पहली बात आपको अंतर समझ में आ गया होगा, पहला अंतर ये जो वास्तविक विलयन है समांगी मिश्रण और जो कोलाइडीय विलयन है विसमांगी मिश्रण होता है। दूसरा, दूसरा है कि इनके कणों का आकार एक नैनोमीटर से कम होता है, मतलब वास्तविक विलयन के जो कण होंगे उनका आकार एक नैनोमीटर से कम होगा, और जो कोलाइडीय विलयन है इनके कणों का आकार याद रखेंगे, इनके कणों का आकार एक नैनोमीटर से एक हज़ार नैनोमीटर के बीच में होता है, ठीक है। इनका तो एक नैनोमीटर से कम होगा, पर इनका एक नैनोमीटर से एक हज़ार नैनोमीटर के बीच में होगा। समझ गए होंगे। आप फिर से तीसरा हम देख लेते हैं।
दूसरा समझ गए। तीसरा, तीसरा कह रहा है कि जो वास्तविक जो विलयन है इनका अणुभार क्या होता है, कम होता है, और जो कोलाइडीय विलयन है इनका अणुभार जो होता है वो अधिक होता है। ठीक है, अगला हम चौथा के समझ गए, तो अब आते हैं पांचवें चौथे पर। चौथा है कि जो वास्तविक विलयन होता है ना, यह पारदर्शी विलयन होता है, और जो कोलाइडीय विलयन होता है यह एक क्या होता है, अपारदर्शी विलयन होता है। इसका मतलब यह हुआ कि पारदर्शी का मतलब होता है कि जो वास्तविक विलयन है ये पारदर्शी का होता है। पारदर्शी का मतलब जिससे हम आर पार देख सकें। जैसे एक कांच का गिलास है, उसमें आपने पानी को भरा है, ठीक है, अब पानी को कांच के गिलास में भर दिया है और आप देख रहे हैं तो आपको आर पार दिखाई दे देगा। या कोई शीशा होता है, शीशे के भी हम आर पार देख लेते हैं ना, ठीक है। आप जाएंगे शोरूम में तो आप देखेंगे शीशा एक लगा हुआ है, बट शीशे के आर पार आप देख रहे हैं, इसका मतलब वो जो शीशा है, ठीक है, वो कांच है, वो क्या है, वो पारदर्शी माध्यम है। तो मैं आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे हम देख लेते हैं। आते हैं अपने तीसरे प्रश्न पे। तीसरा में हमें चार प्रश्न दिए हैं, क ख ग घ, तीनों को हम समझ लेते हैं, चारों को। देखिए क जो हमारा प्रश्न है, ये एक घनीय संरचना वाले यौगिक तत्व एक ए तथा बी से बना है। इसमें इसमें ए परमाणु घन के कोनों पर तथा बी परमाणु फलक केंद्र पर है। यौगिक का सूत्र ज्ञात कीजिए। तो ये आपका क्वेश्चन है। देखिए ऐसे ही पढ़ के आपको समझ में आ रहा है, घनीय संरचना कह रहा है, ठीक है, केंद्रीय फलक कह रहा है, तो इसका मतलब ये जो आपका जो चैप्टर है ये कौन सा है, ये आपका ठोस अवस्था चैप्टर है। ठोस अवस्था, ठोस अवस्था चैप्टर का ये है। तो ठोस अवस्था चैप्टर का हमें तैयार नहीं करना है, ये आपके इस बार board exam से हट गया है, ठीक है। तो आगे हम देख लेते हैं, इसको हम छोड़ते हैं, आगे हम देख लेते हैं। जो हमारा ख क्वेश्चन है कि निम्नलिखित उपसहसंयोजक यौगिकों का आईयूपीएसी नाम लिखिए। देखिए आईयूपीएसी नाम यहाँ पे दो आपको दे दिया गया है, इसका नाम आपको लिखना है। हमने देखिए ये उपसहसंयोजक यौगिकों का आईयूपीएसी नाम है, हमने ये पढ़ाया हुआ है। यूट्यूब पर लिखिएगा उपसहसंयोजक यौगिकों का आईयूपीएसी नामांकन brother sir, इतना लिखकर सर्च करेंगे वीडियो आपको मिल जाएगा, ठीक है। फिर भी हम इसको समझ लेते हैं, फिर भी हम समझ लेते हैं इसको। देखिए यहाँ पे हमने लिखा हुआ है कि देखिए यहाँ पे हमने दो आईपीएससी नाम इसको लिख दिया है, दोनों को हम समझ लेते हैं, यहाँ पे एक रख देते हैं। तो पहला हमारा क्वेश्चन यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि K three C R C two O four का होल थ्राइस, ये हमारा क्वेश्चन है। तो इसका आईपीएससी नाम क्या होगा, ये हमने सिखाया हुआ है, फिर भी बस हेल्प के लिए हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं, नहीं तो अदरवाइज हमें यही कहता कि आई उपसहसंयोजक यौगिकों का आईपीएससी नामांकन brother sir, इतना लिख के यूट्यूब पे सर्च कीजिए, वीडियो आपको तुरंत मिलेगा। और उस वीडियो को अगर आपने देख लिया तो आपको कोई भी आईपीएससी नामांकन कभी भी आपको मिलेगा, आप कर लेंगे। फिर भी हम यहाँ पे बता दे रहे हैं, देखिए इसको हम क्या करेंगे, देखिए पहले हम देखिए यहाँ पे है ना, तो पहले हम इसको बोलते हैं, फिर से जो क्या होता है लिगेंड्स होते हैं उनको बोलते हैं, उसके बाद केंद्रीय धातु परमाणु को हम पढ़ते हैं। तो देखिए ये क्या है, पोटेशियम है, तो हम कहेंगे पोटेशियम, ठीक है, ये तीन है ना तो ट्राई कहेंगे, पोटेशियम ट्राई, और इसको ऑक्सीलेटो कहते हैं, तो पोटेशियम ट्राई ऑक्सीलेटो क्रोमेट। और इसके बाद आयन को लिखते हैं तो थर्ड आयन, ठीक है। अब आयन कैसे निकालते हैं वो सब हमने उसमें सिखाया हुआ है, ठीक है, तो आप उसको पढ़ लीजिएगा। यूट्यूब पर क्या लिखना है आपको, आप लिखेंगे उपसहसंयोजक यौगिकों का आईयूपीएसी नामांकन brother sir, इतना लिख के सर्च कीजिएगा, वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। तो ये पहला आप समझ गए, इसको हटाते हैं। दूसरा है, दूसरा यहाँ पे कह रहा है कि C O N H three का whole five, C O three, कोष्ठ में सी एल, ये आपका है, तो इसको हम समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पे जब इधर अगर सी एल है ना, तो इसको अब हम नहीं, अगर इधर सी एल होता तो पहले इसका ही नाम लिखते हैं, बट इधर दे दिए तो पहले हम इनका नाम लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पे देखिए ये जो है ना, ये कार्बोनेटो है, ठीक है, तो कार्बोनेटो क से आ रहा है ना, तो के से आ रहा है। आ, जो ये एमीन है तो ये क्या है, ए से आ रहा है। तो अल्फ़ाबेट ऑर्डर में हम देखते हैं कौन सबसे पहले आ रहा है, तो ए आता है उसके बाद ना के आता है, तो ए को पहले पढ़ेंगे। तो ये एमीन है तो हम कहेंगे पेंटा एमीन, ठीक है, पेंटा एमीन कार्बोनेटो कोबाल्ट आ, कितना, थर्ड क्लोराइड, ठीक है। तो वही बात हम कह रहे हैं, आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। हम क्या कह रहे हैं, penta amine, penta amine carbonate cobalt third chloride. तो यही बात हमने यहाँ पे लिखा है, penta amine cobalt, sorry penta amine carbonato cobalt third chloride. तो ये बात आप याद रखेंगे। आते हैं अपने अगले प्रश्न पे। तो ये हमारा जो ग प्रश्न है कि कह रहा है कि न्यूक्लिक अम्ल से आप क्या समझते हैं, उदाहरण दीजिए। तो देखिए न्यूक्लिक अम्ल ये क्या होता है, इसको भी हम बता दे रहे हैं। सिंपल में क्या होता है न्यूक्लिक अम्ल कि जो, जो भी मतलब अणु क्या होते हैं केंद्रक में पाए जाते हैं, वो सभी न्यूक्लिक अम्ल ही होते हैं। बट मैंने परिभाषा यहाँ पे लिखा हुआ है, समझ लेते हैं इसको, ठीक है। देखिए हमने लिखा है न्यूक्लिक अम्ल, तो हमने क्या लिखा है, हमने लिखा है कि उच्च अणुभार वाले ऐसे अणु, उच्च अणुभार वाले ऐसे अणु जो सामान्यतः केंद्रक में पाए जाते हैं, केंद्रक मतलब नाभिक में पाए जाते हैं, उसे न्यूक्लिक अम्ल कहते हैं। जैसे कि डीएनए है, आरएनए है, ठीक है। तो ये आपका हो गया, इतना आप लिख देंगे, आप समझ गए होंगे, ठीक है। और याद रखें न्यूक्लिक अम्ल के ही वर्गीकरण या प्रकार हैं डीएनए और आरएनए। तो या तो आप प्रकार में भी लिख सकते हैं या एग्जाम्पल भी आप इनका दे सकते हैं। समझ में आ गया होगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न पे।
अगला हमारा घड़ी का जो प्रश्न है कि पी ब्लॉक तत्व क्या है और उन्हें पी ब्लॉक तत्व क्यों कहा जाता है। देखिए ये तो आपके चैप्टर से कट गया है, बट फिर भी अगर हम एक्सप्लेन करें तो हम क्या कह सकते हैं, पी ब्लॉक तत्व किसे कहते हैं कि आ, मतलब आ, ऐसे तत्व जो किसमें, जो पी आ, जिनका अंतिम उपकोष पी, जिनका अंतिम इलेक्ट्रॉन पी उपकोष में प्रवेश करता है, ठीक है, उसे हम पी ब्लॉक के तत्व कहते हैं, ठीक है। और ये आ, ये सब कुछ हमने जो ये सब है ना, ये सब आपका चैप्टर से कट गया है तो इसको पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। बट हाँ याद रखेंगे पी ब्लॉक तत्व किसे कहते हैं, तो ऐसे तत्व जिनका अंतिम इलेक्ट्रॉन पी उपकोष में प्रवेश करता है उसे पी ब्लॉक तत्व कहते हैं, ठीक है। तो इसको कट गया है, बट इसके जगह पर आप क्या याद रख सकते हैं, आप याद रख सकते हैं डी ब्लॉक तत्व किसे कहते हैं और उसका उदाहरण सहित समझाइए, ठीक है। या डी ब्लॉक ना कहकर आपसे कह देगा संक्रमण तत्व किसे कहते हैं, या अंतः संक्रमण तत्व भी पूछा जा सकता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये दोनों टॉपिक हैं, ठीक है। एक एक बात को हमारा याद रखिएगा, आज हम कह रहे हैं कल आ जाए तो ये नहीं कहना है कि आपको हमने बताया नहीं, ठीक है ना। तो ये बात आप याद रखेंगे। तो संक्रमण तत्व किसे कहते हैं, अंतः संक्रमण तत्व किसे कहते हैं, लेंथेनाइड किसे कहते हैं, एक्टिनॉइड किसे कहते हैं, ये सब आप तैयार कर लीजिएगा। केवल आपको लिखेंगे उसका नाम, जैसे संक्रमण तत्व पढ़ना है तो आप लिखिए संक्रमण तत्व ब्रदर सर, इतना लिख के सर्च करेंगे वीडियो आपको मिल जाएगा। आते हैं अपने अगले प्रश्न पे। अगला हमारा प्रश्न आपको दिखाई दे रहा है, चौथा हमारा प्रश्न है कि निम्नलिखित सेल का दो सौ अंठानवे केल्विन पर नेस्ट समीकरण एवं ईएमएफ मतलब वैद्युत जो क्या होता है, वैद्युत बल जो होता है, ठीक है, ये आपको गणना करना है, ठीक है। तो जो क्या होता है सेलों का विद्युत वाहक बल, ये हमें ज्ञात करना है और नेक्स्ट समीकरण हमें ज्ञात करना है और ये हमें समीकरण दिया गया है। देखिए ये एक न्यूमेरिकल है, ठीक है। हमने इस टाइप का न्यूमेरिकल आपके board exam में पूछा जाता है, इसलिए हमने इस टाइप का न्यूमेरिकल आपको कराया हुआ है। आपको इसको सीख लीजिएगा, या अदरवाइज हमने न्यूमेरिकल का सीरीज स्टार्ट किया हुआ है, जब Chemistry का दो नंबर और तीन नंबर वाले हम प्रश्न कराएंगे तो आपको हम उसमें बताएंगे। ये तीन नंबर वाला प्रश्न है तो इसको हम कराएंगे। अदरवाइज मैं यही कहूँगा नेक्स्ट समीकरण क्या होता है ये भी आप तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि ये इस पर भी आपको टिप्पणी लिखने के लिए आ जाता है। समझ गए। आते हैं अगले ख पर। ख है निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। देखिए यहाँ पे कह दिया ब्राउनी गति और स्कंदन, ये आप तैयार कर लेंगे। ब्राउनी गति किसे कहते हैं, स्कंदन किसे कहते हैं, ये सब हमने पढ़ाया हुआ है। आप यूट्यूब पे लिखिएगा ब्राउनी गति brother sir, वीडियो आपको मिल जाएंगे, ठीक है। अगला आते हैं हम अपने ग प्रश्न पे कि प्रयोगशालाओं में एथिल एमीन, क्या हमसे कहा गया, एथिल एमीन बनाने की विधि का वर्णन कीजिए, संबंधित अभिक्रियाओं का समीकरण लिखिए, एथिल एमीन से एसिटिक अम्ल कैसे प्राप्त करें, एस एथिल एमीन से एसिटिक अम्ल होता है वो कैसे प्राप्त करें, तो ये आपको तैयार कर लेना है।
मैं आपको बता दूँ कि YouTube पे आप लिखिएगा, ये सभी आपसे तीन नंबर पाँच नंबर वाले प्रश्न है, लॉन्ग टाइप में है, आपको इसको ज़्यादा लिखना है और डिटेल में आपको तैयार करना है, इसका भौतिक गुण, रासायनिक गुण सब आप लिखेंगे तब नंबर मिलेगा। तो यूट्यूब पे क्या लिखेगा, एथिल एमीन BROTHER SIR, इतना लिख के सर्च कीजिएगा, वीडियो आपको मिल जाएगा। ठीक है, ये सब हमने टॉपिक कराया हुआ है और इसको ऐसा नहीं है कि पाँच मिनट या दो मिनट तीन मिनट में हम समझा देंगे, कम से कम दस पंद्रह बीस मिनट लगेगा तब आप इसको समझ पाएंगे। ठीक है, तो आपका ये कर्तव्य है कि आप इस टॉपिक को पढ़ लीजिएगा क्योंकि हमने कराया हुआ है। समझ गए ना। आते हैं अगले प्रश्न पे। अगला हमारा जो प्रश्न है ये आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, यह हमारा अगला प्रश्न है कि ग्लूकोज की संरचना सूत्र लिखिए। जो ग्लूकोज का संरचना सूत्र लिखिए, टालेन अभिकर्मक के साथ ग्लूकोज कैसे क्रिया करता है, रासायनिक समीकरण भी लिखिए। देखिए यहाँ पे कह दिया ना कि टालेन अभिकर्मक के साथ ग्लूकोज कैसे क्रिया करता है, इसको आपको लिखना है। तो आप क्या कीजिएगा, ग्लूकोज की संरचना BROTHER SIR इतना लिख के सर्च कीजिएगा, वीडियो आपको मिल जाएगा। हालांकि अभी हमने इस पर वीडियो नहीं बनाया है, बट हो सकता है कि आप जब देख रहे हो तब तक हमने बना दिया है, तो इसको भी एक बार सर्च कर लीजिए, ग्लूकोज की संरचना BROTHER SIR, वीडियो आपको मिल जाएंगे। आते हैं अपने अगले प्रश्न पे। तो ये हमारा पांचवा प्रश्न है जो कि आप ध्यान से समझेंगे। कहा गया है कि क्वथनांकों का उन्नयन क्या है समझाइए, और उसके साथ साथ एक न्यूमेरिकल दे दिया है। न्यूमेरिकल पर हम अभी आपको ध्यान नहीं दे रहे हैं, ठीक है, बट हाँ मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि जो इसे फिजिक्स का न्यूमेरिकल का सीरीज स्टार्ट हो गया है, उसी प्रकार Chemistry का भी जल्द ही स्टार्ट होगा, ठीक है, निश्चिंत रहना है। तो वन शॉट वीडियो आपका कंप्लीट हो जाए Chemistry का, उसके बाद इसका भी हम स्टार्ट करेंगे, तो उसमें हम न्यूमेरिकल पर विशेषकर ध्यान देंगे जिससे आप ये सब न्यूमेरिकल कर पाएंगे। अदरवाइज क्वथनांक का उन्नयन किसे कहते हैं यदि आपको पढ़ना है, यूट्यूब पे लिखिएगा क्वथनांक का उन्नयन BROTHER SIR, वीडियो आपको मिल जाएंगे। अगला आता है कि श्याम स्थिरांक, साम्य स्थिरांक और वेग स्थिरांक में अंतर समझाइए, और उसके साथ साथ आपको प्रथम कोटि की अभिक्रिया पर एक आ, जो क्या है रिएक्शन दे, आ, जो न्यूमेरिकल दे दिया गया है, ठीक है। चार नंबर वाले प्रश्न है, तो ये भी हमने आपको कराया हुआ है, ये तो हमने क्वेश्चन ही कराया हुआ है, बट आप आ, क्या करेंगे, साम्य स्थिरांक और वेग स्थिरांक में अंतर समझाइए। ये हमने वन शॉट जो वीडियो कराया था ना आपके जो इस चैप्टर का, तो हमने उसमें आपको बताया था, बट आप यूट्यूब पर आप जाकर इसको पढ़ सकते हैं, साम्य स्थिरांक और वेग स्थिरांक में अंतर BROTHER SIR लिखिएगा, आपको मिल जाएंगे। और जहां तक न्यूमेरिकल के सवाल है, न्यूमेरिकल हम कराएंगे तो आपको सब तैयार हो जाएगा, निश्चिंत रहना है आपको, ठीक है, न्यूमेरिकल के निश्चिंत रहिए। अदरवाइज ये सब तैयार करना याद करने वाला टॉपिक है, तो इसको तो आपको अभी से याद करना है, ठीक है। अगला आता है संक्रमण धातु का अभिलक्षण क्या है और इनके संक्रमण तत्व क्यों कहते हैं या संक्रमण धातु। याद रखेंगे संक्रमण धातु कहे या संक्रमण तत्व कहे, दोनों बात एक ही है, इससे कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है ना। तो देखिए संक्रमण तत्व किसे कहते हैं, तो डी ब्लॉक तत्व को ही हम संक्रमण तत्व कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये पी तथा मतलब एस और पी ब्लॉक के बीच में ये पाए जाते हैं, ठीक है, इसलिए इसे संक्रमण तत्व या डी ब्लॉक के तत्व कहते हैं। तो आप केवल यूट्यूब पे लिखिएगा संक्रमण तत्व BROTHER SIR, इतना लिख के सर्च करेंगे आपको वीडियो मिलेगा जिसमें हमने बताया संक्रमण तत्व किसे कहते हैं और इसका अभिलक्षण क्या होता है, मतलब इसका गुण क्या होता है, सब आपको मिल जाएंगे। अगला आता है घड़ी का हमारा प्रश्न कि निम्नलिखित को उदाहरण सहित समझाइए। तो देखिए यहाँ पे हमें दो चीज़ें कह दिया, उपसहसंयोजक संख्या किसे कहते हैं और दूसरा कि उपसहसंयोजक यौगिकों का चुंबकीय गुण, तो इसको आपको पढ़ लेना है, ठीक है। आप यूट्यूब पे लिखिएगा उपसहसंयोजक संख्या BROTHER SIR, वीडियो आपको मिल जाएंगे। ये सब आपको हमने पढ़ा दिया है तो तैयार करना आपका कर्तव्य है, आप कीजिएगा, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है, पांचवा हमने देख लिया। अगला आता है हमारा छठा क्वेश्चन है कि प्रयोगशालाओं में सल्फर डाइऑक्साइड के विचरण की विधि लिखिए तथा इसका गुण और उपयोग लिखिए। या तो आप ये कर लीजिए या आप इसको निम्नलिखित आ, को आ, कारण समझाइए कि मतलब यदि कार्ब जो एच टू ओ जल सामान्य ताप पर द्रव है, ठीक है, और एस ओ जो एच टू एस गैस है, क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे अब इसका कारण आपको बताना है, क्योंकि इन दोनों के बीच अंतराण्विक बल अधिक होता है, इसका कम होता है, इसीलिए ऐसा होता है, ठीक है। बट आ, मैं यही कहूँगा कि ये आप याद कर लीजिएगा, ये भी आपको कारण पता होना चाहिए। तो ये सब टॉपिक जो है ना, ये मैं रियलिटी बता रहा हूँ, जब तक आप डीप में कोई भी चैप्टर नहीं पढ़ेंगे तब तक आप ऊपर ऊपर नहीं समझ सकते हैं, ठीक है। तो आप ये याद रखेंगे सल्फर डाइऑक्साइड की बनाने की विधि क्या होती है। आप यूट्यूब पे लिखिएगा sulphur dioxide brother sir, video आपको मिल जाएंगे। आते हैं अगले प्रश्न पे। देखिए यहाँ पे ये सब कारण दिए गए हैं, मतलब पाँच नंबर का प्रश्न था ना ये, ठीक है, पाँच नंबर का छठा हमारा प्रश्न था अथवा में, तो इसका पांच आपको क्वेश्चन दे दिया एक एक नंबर का, या तो आप इन सभी का कारण बताइए और लिखिए, या आप वो पाँच नंबर वाला कर लीजिए, ठीक है। अगला आता है फिर से हमारा जो ख क्वेश्चन है, ये भी पाँच नंबर का है, कह रहा है कि ईथर का एल्किल हैलाइड के विचरण का रासायनिक समीकरण लिखिए और फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया, फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया और नाइट्रीकरण अभिक्रिया के लिए रासायनिक समीकरण दीजिए, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो ईथर बनाने की विधि आपको सीख लेना है। आप यूट्यूब पे लिखिएगा ईथर BROTHER SIR, आपको वीडियो मिल जाएगा। और एथिल ईथर, ठीक है, डाई एथिल ईथर कैसे, ये याद, आप याद रखेंगे डाई एथिल ईथर, ये भी आप तैयार कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप यूट्यूब पे लिखिएगा di ethyl ether brother sir, video आपको मिल जाएगा। और जहाँ तक फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया की बात है, आप लिखिएगा फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया BROTHER SIR, वीडियो आपको मिल जाएंगे।
उसके बाद देखिए कैसे प्राप्त करें, ये आपको दिया गया है, ये भी आप पढ़ लीजिएगा। मैंने कैसे प्राप्त करें इस पर वीडियो बनाया हुआ है, आप यूट्यूब पर लिखिएगा कैसे प्राप्त करें इंपॉर्टेंट रिएक्शन BROTHER SIR, इतना लिख के सर्च करेंगे वीडियो आपको मिल जाएगा। उसमें हमने जो भी इंपॉर्टेंट है ये सब, फिनॉल से बेंजीन कैसे बनता है, एथेनॉल से ए, ए, एथीन कैसे बनता है, एथिल एल्कोहल से ईथर कैसे बनता है, फिनॉल से पिक्रिक अम्ल कैसे बनता है, ये सब हमने बताया हुआ है। तो ये आपका कर्तव्य है कि ऐसे सर्च करके आप पढ़ाई करें, ठीक है। अगला आता है हमारे प्रश्न पे। देखिए अगला हमारा प्रश्न जो है, ध्यान से आप समझेंगे। यहाँ पे हमारा अगला प्रश्न जो है सातवां कि इलेक्ट्रॉनिकी जो क्या है प्रतिस्थापन अभिक्रिया, ठीक है। तो ये प्रतिस्थापन अभिक्रिया क्या होता है ये आप पढ़ लीजिएगा। और जो क्लोरोबेंजीन के हेलोजन नाइट्रीकरण तथा सल्फोनेशन, आ, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिकी रागी विस्थापन अभिक्रिया का रासायनिक समीकरण लिखिए। तो ये सभी रिएक्शन है, ये सब आपको याद करना है, ठीक है। नाइट्रीकरण अभिक्रिया क्या होता है, हेलोज हेलोजनन अभिक्रिया क्या होता है, प्रतिस्थापन अभिक्रिया क्या होता है, ये सब आपको बताना है। तो ये सब इंपॉर्टेंट है, आप तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए फिर से या तो आप ये कीजिए या क्या होता है जब, यह आपको बताना है और इसका केवल रासायनिक समीकरण लिखना है। देखिए ये सब हमने बताया हुआ है कैसे, मतलब क्या होता है जब, मतलब कि एथिल ब्रोमाइड यदि सोडियम मेथॉक्साइड के साथ क्रिया करता है तो क्या बनता है। तो आप यूट्यूब पे लिखेंगे ना कि क्या होता है जब BROTHER SIR, इतना लिख के सर्च करेंगे तो वीडियो आपको मिल जाएगा। अब यहाँ से आप इन सभी रिएक्शन को पढ़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगला हम अपने प्रश्न देख लेते हैं। ये तो पाँच नंबर वाला प्रश्न था। अगला देखिए यहाँ पे भी पाँच नंबर वाला ख प्रश्न है हमारा कि एल्डिहाइड बनाने की दो विधियों का रासायनिक समीकरण देते हुए टालेन अभिकर्मक एवं फेलिन विलयन के साथ रासायनिक अभिक्रिया लिखिए। देखिए एल्डिहाइड बनाने है, इसकी दो विधि लिखना है, तो आप यूट्यूब पे लिखिएगा एल्डिहाइड BROTHER SIR, वीडियो आपको मिल जाएगा। और जहाँ तक बात है टालेन अभिकर्मक और फेहलिन विलयन, तो आप यूट्यूब पे लिखिएगा टालेन अभिकर्मक BROTHER SIR, वीडियो आपको मिल जाएगा। फेहलिन विलयन BROTHER SIR, वीडियो आपको मिल जाएंगे। या अथवा आप ये भी कर सकते हैं कैनिजारो अभिक्रिया और क्रॉस एल्डोल संघनन, ये भी आप यूट्यूब पे लिखिएगा कैनिजारो अभिक्रिया BROTHER SIR, वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो ये आपका पूरा आप चैप्टर, ये आपका पेपर समाप्त होता है, ठीक है। तो ये था आपका 2022 का रसायन विज्ञान का पेपर, जिसमें हमने लगभग सब टॉपिक करा दिए हैं। केवल आप पर है कि आप कितना इसको तैयार करते हैं। तो अभी हमने जितना कुछ सर्च करने को कहा है वो जाइए आप सर्च कीजिए और अपने अच्छे तरीके से पढ़ाई कीजिए। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।